नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। 18 जुलाई को राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदान किया गया था और आज 21 जुलाई है। आज वोटों की गिनती हो रही है और इसी के साथ ही सभी को इस बात का इंतजार है कि कब राष्ट्रपति का चयन होगा और राष्ट्रपति के नाम की घोषणा होगी। अगर वोटों की गिनती के आधार पर देखा जाए तो इस वक्त सबसे ज्यादा जो आगे है वो draupadi murmu का नाम ही सामने आ रहा है। आपको बता दें टोटल 748 सांसदों ने वोट किया है, जिसमें से 540 सांसदों ने NDA की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार draupadi murmu को अपना वोट दिया है। इसी के साथ ही अगर हम विपक्षी दल के राष्ट्रपति उम्मीदवार की बात करें यानी कि yashwant sinha, तो उनको मात्र 208 ही वोट मिले हैं। इसी के साथ ही अगर इसके परसेंटेज की बात करें तो draupadi murmu को बहत्तर फीसदी वोट हासिल हुए हैं, जबकि yashwant sinha को अट्ठाईस फीसदी वोट हासिल हुए हैं। इसको लेकर के माना जा रहा है कि जिस हिसाब से आंकड़े सामने आ रहे हैं इससे draupadi murmu की जीत तय है। इंतजार है तो बस ऑफिशियल घोषणा की, क्योंकि उनके गांव से लेकर के delhi में भी तमाम जो BJP के कार्यालय हैं, NDA के कार्यालय हैं, वहां पर जश्न मनाया जा रहा है इस बात को लेकर के कि आज भारत को पंद्रहवें राष्ट्रपति के तौर पर draupadi murmu मिलने वाली हैं। इसी के आधार पर अगर उनके गांव की बात करें तो उनके गांव में भी उनके भाई का यही कहना है कि वो चुनाव परिणाम जो फाइनल अनाउंसमेंट है उसी का इंतजार कर रहे हैं और पूरी तैयारी यहां पर की गई है। यहां पर जो पारंपरिक नृत्य होता है उनके समाज का, आदिवासी समाज का, उसका आयोजन किया गया है। इसी के साथ ही वहां पर मिठाइयां और लड्डू भी बांटे जा रहे हैं। तमाम लोग आ रहे हैं, दूर-दूर इलाकों से लोग आ रहे हैं उन्हें शुभकामनाएं देने के लिए। साथ ही जिस तरीके से ये खुशी है उस माहौल को देखने के लिए। इसी के साथ ही आपको बता दें इस बीच बड़ी खबर ये भी आ रही है कि जिस तरीके से बस ऑफिशियल अनाउंसमेंट का इंतजार है, हालांकि अगर वोटों की गिनती के आधार पर देखें तो राष्ट्रपति के तौर पर draupadi murmu ही आगे निकल रही हैं। इस बात को देखते हुए ये भी कहा जा रहा है कि pm modi और उन्हीं के साथ आपको बता दें इस बीच बड़ी खबर ये भी आ रही है कि प्रधानमंत्री मोदी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और पूरी मोदी कैबिनेट जो है वो draupadi murmu के आवास पर जाएंगी उन्हें शुभकामनाएं देने के लिए। ये बड़ी खबर आ रही है। इसी के साथ ही आपको बता दें इसको लेकर के तमाम लोगों के रिएक्शंस भी आना सामने हो गए हैं। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि आज देश इतिहास रचने वाला है, क्योंकि आज भारत को पहली बार odisha की साधारण परिवार से आने वाली एक आदिवासी महिला के रूप में भारत की राष्ट्रपति मिलने जा रही है। तो इसी के साथ ही अगर हम कुमार विश्वास की बात करें तो उन्होंने पूरी तरीके से बधाई देते हुए ट्वीट किया और उन्हें शुभकामनाएं देते हुए draupadi murmu को बधाई दी है। इसी के साथ ही देखा जा रहा है कि कैसे टोटल 540 सांसदों का समर्थन मिला है, उनका वोट मिला है। हालांकि अगर उनके गृह राज्य की बात करें तो odisha के नवीन पटनायक, जिन्होंने पहले ही NDA के इस उम्मीदवार को अपना समर्थन जता दिया था, इसके बाद भी अगर हम तमाम विपक्षी पार्टियों की बात करें, चाहे फिर ओम प्रकाश राजभर की बात करें, आ, अकाली शिरोमणि की बात करें, तो उन लोगों ने भी अपना समर्थन दिखा दिया था। और तमाम जो लोग थे उन्होंने इस बात को माना भी कि जिस तरीके से NDA ने अपना उम्मीदवार चुना है एक आदिवासी महिला के तौर पर, जिसे कि भारत की सर्वोच्च पद राष्ट्रपति का होता है, उसके लिए चुना है, तो उसको लेकर के प्रधानमंत्री मोदी का भी धन्यवाद किया। इसी के साथ ही BJP के शीर्ष नेतृत्व का भी धन्यवाद दिया कि उन्होंने draupadi murmu को राष्ट्रपति के लिए उम्मीदवार बनाया, इस बात की भी शुभकामनाएं दी। और साथ ही कहा कि जिस तरीके से आज एक वर्ग को जो कि बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं उनको आगे बढ़ाने का काम किया, तो अब उनकी जो जीत है वो भी तय मानी जा रही है, क्योंकि तमाम जो आंकड़े हैं वो यही कह रहे हैं। और इसी के साथ ही एक राउंड का जो काउंटिंग है वो समाप्त हो चुका है, दूसरे राउंड की काउंटिंग चल रही है। लेकिन अगर पहले काउंटिंग की बात करें, पहले राउंड की काउंटिंग की बात करें, तो टोटल बहत्तर फीसदी मतदान उनको हासिल हुए हैं। तो इससे जो जीत की खुशी है वो और भी बढ़ गई है लोगों में। delhi से लेकर के उनका जो आवास है, गृहनगर है odisha, वहां तक ये खुशी देखने को मिल रही है। और लोग बस इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर वो राष्ट्रपति के पद के लिए कब शपथ लेती है, ताकि वो जो जीत की खुशी है और भी ज्यादा दोगुनी हो जाए। आपको बता दें, राज्यसभा के महासचिव पीसी मोदी ने कहा कि draupadi murmu ने तीन लाख अठहत्तर हजार के महत्व के साथ टोटल 540 वोट हासिल किए, यानी कि 540 सांसदों के वोट हासिल किए। और yashwant sinha ने एक लाख पैंतालीस हजार वोट हासिल किए, जो कि 208 सांसदों के हैं। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि कुल 15 वोट अवैध थे। ये सांसद के आंकड़े हैं। और इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि अगली घोषणा की प्रतीक्षा है। वहीं BJP नेता धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि देश इतिहास रचने जा रहा है, पंद्रहवें राष्ट्रपति की आधिकारिक घोषणा शीघ्र ही की जाएगी, किसी के मन में कोई शंका नहीं है। odisha के एक बेहद साधारण घर से आने वाली आदिवासी परिवार की बेटी draupadi murmu राष्ट्रपति निर्वाचित होंगी। इसी के साथ ही आपको बता दें, कुमार विश्वास ने तो draupadi murmu को राष्ट्रपति पद की बधाई देते हुए ट्वीट कर लिखा, भारत के राष्ट्रपति पद पर भगवान जगन्नाथ की साधिका व राघवेंद्र राम सरकार को ध्येय पथ सुझाने वाली हमारी मां शबरी की वंशाबेली आदरणीय बड़ी बहन श्रीमती draupadi murmu के निर्वाचन पर हार्दिक बधाई। राजेंद्र बाबू राधा कृष्णन व कलाम साहब की सुगंध से सुवासित राज उपवन को ये वन फूल मंगलकारी हो। आपको बता दें तमाम लोगों के रिएक्शन आना शुरू हो गए हैं और इसको लेकर के draupadi मुर्मू को राष्ट्रपति पद की बधाइयां भी मिलनी शुरू हो गई हैं। अगर उनके गांव की बात करें तो उनके गांव में भी उनके जो तमाम रिश्तेदार हैं और इसी के साथ ही गांव के जो आसपास के लोग हैं वो भी जमा हो रहे हैं और सभी का ये कहना है कि जिस तरीके से वो राजनीति में आई, इससे पहले वो टीचर थी और जब वो उपराज्यपाल बनी या फिर आज भी अगर वो राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार के तौर पर चुनी गई, तब से लेकर अब में उनमें कोई फर्क देखने को नहीं मिला। जिस तरीके से वो पहले लोगों की सेवा करती थी, एक आम महिला के रूप में वो जानी जाती थी अपने गांव में, ठीक उसी तरीके से आज भी उनका व्यवहार देखने को मिलता है। और शायद इसी वजह से जो तमाम लोग हैं जो दूर-दूर से उनसे जुड़े हैं वो आज उनके गांव, उनके गृह नगर में आज मौजूद हैं, ताकि इस खुशी के मौके को और भी ज्यादा दोगुना बना जा सके। और इसको लेकर के उनके भाई ने पहले ही ये कह दिया है कि बस आधिकारिक घोषणा का इंतजार है, बाकी सारी तैयारियां draupadi मुर्मू के जीत को लेकर के कर दी गई है, चाहे बात लड्डू बांटने की हो या फिर जश्न मनाने की हो, जिसके लिए पारंपरिक जो नृत्य होता है उसका भी आयोजन किया गया है। इसी के साथ ही जैसा खबर आ रहा है कि pm modi और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित मोदी कैबिनेट भी draupadi मुर्मू के आवास पर जाएंगे उन्हें बधाई देने के लिए। तो ये जो एकता दिखाई दे रही है NDA की, ये जब राष्ट्रपति उम्मीदवार के तौर पर draupadi मुर्मू नामांकन करने गई थी तब भी उनके साथ प्रधानमंत्री narendra modi, राजनाथ सिंह, अमित शाह जैसे तमाम वरिष्ठ नेता मौजूद थे। और उसी के साथ ही अगर हम उपराष्ट्रपति चुनाव के उम्मीदवार की बात करें तो उनके साथ भी तमाम जो BJP के वरिष्ठ नेता हैं, pm modi, राजनाथ सिंह, अमित शाह, सभी लोग मौजूद थे। तो कहीं ना कहीं ये चीजें दिखाती है कि NDA के लोगों में किस तरीके की एकता है। और जब बात शक्ति प्रदर्शन करने की आती है तो हर एक नेता साथ होता है, क्योंकि उनका ये मानना होता है कि यहाँ पर उम्मीदवार अकेला नहीं है बल्कि पूरी NDA इस चुनाव को लड़ रही है और पूरे NDA के नेता इस चीज को लेकर के मेहनत करते हुए दिखाई देते हैं। अगर वहीं हम विपक्ष की बात करें तो विपक्ष ने जब yashwant sinha का चुनाव किया था तो जो सबसे पहले उनका नाम लेने वाली थी mamata banerjee, वो ही नामांकन के दौरान नहीं दिखाई थी। mamata banerjee ने तो ये तक कह दिया था कि draupadi मुर्मू की जीत की आशंकाएं जो है वो ज्यादा दिखाई देती है, हालांकि उतनी yashwant sinha की नहीं दिखाई देती है। इसी के साथ ही ये भी देखा गया था कि yashwant sinha बंगाल नहीं गए थे, वो अपना प्रचार करने के लिए राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के, और कहीं ना कहीं ये चीजें जो है वो तभी से देखी गई। और जिस तरीके से उनकी बयानबाजी रही है, यशवंत सिन्हा की, तो वो भी एक बड़ा कारण बन रहा है उसकी इस हार में। वहीं अगर कुल मिला के आंकड़ों पर नजर डालें तो अभी तक जो टोटल राउंड जो हुआ है उसमें 540 सांसदों का वोट draupadi मुर्मू को हासिल है, जिससे कि माना जा रहा है कि उनकी जीत तय है और आने वाले समय में वो देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बन जाएंगी। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।